हेलो एवरीवन, चर्चित मुद्दों की श्रृंखला में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। किसी भी देश की अर्थव्यवस्था कितनी मजबूत है उसके केंद्रीय बैंक में रखे gold रिजर्व से पता लग सकता है। भारत की अर्थव्यवस्था देखा जाए पिछले कुछ सालों से लगातार तेजी से बढ़ रही है और आगे आने वाले सालों में यह विश्व की सबसे मजबूत अर्थव्यवस्थाओं में से एक हो जाएगी। इसी दृष्टिकोण से देखा जाए तो ब्रिटेन से भारतीय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा सौ टन सोना वापस मंगाया गया है। यहाँ पे ये क्वेश्चन होता है कि RBI के द्वारा ये सौ टन जो सौ टन सोना है क्या ये खरीदा गया है या फिर ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का ही सोना है जो ब्रिटेन में यहां पर आपको रखा गया था। दूसरा सवाल है कि क्या ये सोना यहां पर किसी जरूरत के हिसाब से मंगाया गया है या फिर यहां पर किसी प्रकार की समस्या है। सोने का प्रयोग हम किस तरीके से करते हैं, इसका अर्थव्यवस्था में किस तरीके से योगदान होता है, इसकी सुरक्षा और यहाँ पर इसको लाने ले जाने को लेकर किस तरीके के यहाँ पर इंतजाम किए जाते हैं, इन सारी चीजों को आज हम यहाँ पे समझने का प्रयास करेंगे। तो gold रिजर्व यानी कि gold एक इकोनॉमी कैसी है, ये किस तरीके से काम करती है, विश्व में अलग अलग देशों के साथ इसकी तुलना करके भी थोड़ा सा समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले देखिए जो न्यूज यहां पर है, जो चर्चा का यहां पर विषय है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जिसको हम RBI के नाम से भी जानते हैं, ब्रिटेन से इन्होंने अपना सौ टन, जिसको हम यहां पर कह सकते हैं करीब एक लाख किलो, एक लाख किलो जो सोना है वो वापस मंगा लिया है। और उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद यानी उन्नीस सौ इक्यानवे की शुरुआत के बाद से पहली बार है जब इतना अधिक सोना जो है भारत के भंडार में वापस आया है। लेटेस्ट जो डेटा अगर हम देखें, आ, मार्च दो हज़ार चौबीस के डेटा को अगर आप ध्यान से यहां पर देखें तो इसमें कहा गया है कि RBI के पास कुल जो है आठ सौ बाईस दशमलव एक टन सोना है और जिसमें से चार सौ तेरह दशमलव आठ टन सोना जो है वो विदेशों में जमा है। यानी कि सारा जो सोना है RBI का वो एक ही जगह पे नहीं है और भारत में भी नहीं है, वो अलग अलग जगहों पर यहां पर रखा गया है। इसके पीछे के कारण क्या है वो भी समझेंगे। देखिए RBI पिछले कुछ सालों से सोना खरीदने वाले केंद्रीय बैंकों में से एक है और पिछले वित्त वर्ष में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा सोने के भंडार में सत्ताईस दशमलव सात पांच टन जो सोना है वो बढ़ा, यानी कि RBI के द्वारा लगातार सोने की खरीद की जा रही है। और ऐसा क्यों होता है, सोना जो है लगातार खरीदा क्यों जाता है, तो उसको भी समझते हैं। देखिए चार पॉइंट में समझते हैं कि सोने का जो लाया ले जाया कैसे जाता है सबसे पहले उसको। तो देखिए जो सोना लाया गया, क्योंकि एक बहुत बड़ा आपको देखा जाए एक लाख किलो है, यानी कि सौ टन सोना है, जो किसी भी तरीके की अर्थव्यवस्था के लिए एक मजबूत आधार है और कोई भी यहाँ पर सिक्योरिटी से लापरवाही ना हो, किसी प्रकार की समस्या ना हो, इसके लिए काफी सारे यहाँ पर चीजों को ध्यान रखा जाता है। जैसे कि सबसे पहले सौ टन सोने को भारत लाने के लिए महीनों की एक प्लानिंग होती है और इस प्लानिंग में एक दो व्यक्ति नहीं, एक संस्था नहीं जुड़ी होती है, बल्कि अगर देखा जाए तो पूरे प्लान को एग्जीक्यूट करने के लिए वित्त मंत्रालय, R B I और सरकार की कई अन्य जो विंग होती हैं, लोकल अथॉरिटीज होती हैं, वो मिल करके यहाँ पे इस प्लान को बनाती हैं और इसको एग्जीक्यूट करती हैं। इसमें R B I को सोना भारत में लाने के लिए सीमा शुल्क में छूट मिलती है। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम देखें, भारत में एक कर व्यवस्था है जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट यहाँ पे लगती है, वो है जी एस टी। ठीक है, तो आयात पर लगने वाले इंटीग्रेटेड जी एस टी में देखा जाए तो इसमें से किसी प्रकार की कोई छूट नहीं दी जाती है। और ऐसा इसलिए भी क्योंकि जो आई ये इंटीग्रेटेड यानी कि आई जी एस टी यहाँ पे लगता है, वो जो टैक्स होता है वो राज्यों के साथ यहाँ पे शेयर किया जाता है। तो एक तरीके से एक में छूट मिली है, लेकिन दूसरे में यहाँ पर आपको छूट नहीं मिलती है। तीसरी बात यहाँ पे देखिए, Gold लाने के लिए यहाँ पर एक स्पेशल एयरक्राफ्ट यहाँ पर मैनेज किया गया सरकार की तरफ से यहाँ पर, और इसका इस कदम को R B I जो है कुछ स्टोरेज कॉस्ट बचाने में भी यहाँ पर इसके माध्यम से मदद मिलेगी। यानी कहीं और रखने के बजाय जो आपको पेमेंट करनी पड़ती है कि आप हमारा सामान यहाँ पे रखे रहिए, उसके लिए जो पैसा लगेगा हम आपको दे रहे हैं, तो वहां पर अगर आप अपनी ही जगह वहां पे रखेंगे तो सेफ रहेगा। तो यहाँ पे देखिए स्टोरेज कॉस्ट यहाँ पर आपको मिलती है, बचत होती है, जो कि यहाँ पर देखा जाए अभी तक इंग्लैंड में था तो बैंक ऑफ इंग्लैंड को यहाँ पर R B I के द्वारा इसे पेमेंट करना पड़ता था इस चीज़ के लिए। इसके अलावा भारत में अगर हम बात करें कहां पर रखा जाता है सोना, तो मुंबई के मिंट रोड पर रिजर्व बैंक ऑफिस की पुरानी बिल्डिंग में सोना रखा जाता है। इसके अलावा अगर हम देखें तो पूरी सिक्योरिटीज के साथ सोने का स्टोरेज नागपुर में भी यहाँ पर वॉल्ट में किया जाता है। तो अलग अलग जगहों पर देखा जाए सोना एक जगह भारत में भी नहीं रखा गया है। अब एक क्वेश्चन होता है कि अलग अलग जगह पर रखा क्यों जाता है, एक जगह पे हम क्यों नहीं रखते हैं, और भारत के अलावा हम विदेशों में भी सोना क्यों रखते हैं। तो यहाँ पर अगर हम देखें कुछ मुद्दे हैं। देखिए, एक जगह रखने से हमेशा नुकसान होता है, जैसे इन्वेस्टमेंट होता है, कहते हैं इन्वेस्टमेंट में सारा पैसा एक जगह मत लगाइए, क्योंकि अगर वो डूब गया, वो बिजनेस नहीं चला, तो आपके सारे पैसे एक साथ चले जाएं, तो आप रोड पर भी आ सकते हैं। कुछ वैसा ही यहाँ पर सोने के साथ है, R B I ऐसा ही करता है। क्या करता है, देखिए R B I जो है भारत में ही नहीं बल्कि विदेशों में ही देखा जाए तो सोना रखता है, और केंद्रीय बैंक जो है सोने को अलग अलग जगहों पर रखते हैं। जोखिम कम करने के लिए एक जगह पे सोना नहीं रखा जाता है। पहले तो सोने की सेफ्टी को यहाँ पे जो ध्यान दिया जाता है, कई सारी चीजों की सुरक्षा के जहां भी रखा जाए सेफ्टी वहां पे पर्पस सबसे पहली होनी चाहिए। और इसके अलावा कई बार होता है क्या है कि या तो आपदा प्रबंधन या कई बार आपदाएं आ जाती हैं, प्राकृतिक हो सकती हैं, या कई बार जो राजनीतिक अस्थिरता के कारण होती है, या फिर अगर हम कहें आर्थिक स्थिति अगर आपको खराब हो जाती है, तो ऐसी स्थिति में हम देखें तो इससे उबरने में जो विदेशों में रखा आपका सोना होता है वो यहाँ पर आपको हेल्प करता है। प्राकृतिक आपदाओं से भी सोने के भंडार को नुकसान पहुंच सकता है और अलग अलग जगहों पर सोना रखने से हम इस प्रकार के संकट से भी वहां पर बच सकते हैं। उस क्योंकि एक ही जगह पे मान लीजिए कहीं भूकंप आ गया, कहीं यहाँ बाढ़ आ गई, या कहीं पे किसी प्रकार की आपदा आ गई जहां पर आपका सोना का जो भंडार है वो किसी तरह नष्ट हो गया या खो गया या फिर वहां पे आप नहीं पहुंच पा रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में आपके पास जो अन्य भंडार है आप उसका प्रयोग यहाँ पर कर सकते हैं।
अब बात करते हैं कि पिछले पांच सालों में भारत का जो सोना भंडार है RBI के द्वारा इसको कितना यहां पर बढ़ाया गया है। तो देखिए दो सौ तीन दशमलव नौ टन सोने का भंडार भारत के RBI के द्वारा यहां पर बढ़ाया गया है। इस समय कितना भंडार है तो यहां पर आप देखें आठ सौ बाईस दशमलव एक टन भारत का कुल सोने का भंडार है। और यहां पर हम देखें तो दो हज़ार उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस और चौबीस में दो हज़ार उन्नीस में हम देखें छह सौ अट्ठारह दशमलव दो टन जो सोना था वो छह सौ इकसठ, छह सौ पंचानवे, सात सौ साठ, सात सौ चौरानवे और आठ सौ बाईस तक यहां पर पहुंच चुका है। देश में कितना जमा है तो देखिए चार सौ आठ दशमलव तीन टन सोना जो भारत में है और विदेशों में देखा जाए चार सौ तेरह दशमलव आठ टन जो है आ, सोना जो है वो विदेशों में यहां पर आपको जमा है। इसके अलावा सोना जो है देखा जाए कई केंद्रीय बैंकों के द्वारा यहाँ पे सोने का भंडार गृह जो है वो सिर्फ भारत का नहीं बल्कि कई अन्य देशों का भी ब्रिटेन में आपको सोने का भंडार है। ब्रिटेन का बैंक ऑफ इंग्लैंड परंपरागत कई केंद्रीय बैंकों के लिए सोने का भंडार गृह रहा है। भारत की आज़ादी के पहले से कुछ मात्रा जो है सोना जो है वो लंदन में जमा है। आज़ादी से पहले के बाद ब्रिटेन बैंक ऑफ इंग्लैंड भारत का सोना रखता था, इसलिए आज़ादी के बाद भी भारत का कुछ सोना लंदन में ही यहाँ पर अभी भी रखा हुआ है, जो परंपरागत रूप से रखा है। RBI तय करता है कि सोना कहां और कितना यहां पर रखना है, ये पूरी तरीके से RBI यहां पे सुनिश्चित करता है। तो यहाँ पे देखिए RBI पिछले कुछ साल सोना खरीद रहा है। RBI समय समय पर यह रिव्यू करता है उसका स्टोरेज कहां कितना रखना है। विदेशों में स्टॉक बढ़ रहा है इसलिए कुछ सोना भारत में लाने का यहाँ पे फैसला किया गया है। यह हमारी इकोनॉमी के लिए यहाँ पे कॉन्फिडेंस का बूस्ट करेगी, क्योंकि यदि आपके पास gold रिजर्व ज़्यादा है तो इसके मतलब आपकी इकोनॉमी लगातार ग्रोथ कर रही है और किसी भी प्रकार के डॉलर या इकोनॉमी जो होता है डॉलर में रुपया कमजोर हो रहा है तो उस संदर्भ में भी आपकी मजबूती को आधार देने के लिए आपके पास सोना इतना पर्याप्त मात्रा में है, इसलिए यहाँ पर कोई नुकसान जो होता है आपकी इकोनॉमी को नहीं होता है। इसके अलावा देखा जाए RBI भारत के साथ विदेश में भी यहाँ पे सोना रखता है, जैसे कि हमने बात की कई जगहों पर केंद्रीय बैंक सोना अलग अलग जगहों पर रखता है जोखिम कम करने के लिए और किसी प्रकार की आ, समस्या को होने से रोकने के लिए, चाहे आपदा आर्थिक हो, राजनीतिक हो या किसी भी तरीके की। लास्ट चीज यहाँ पे थोड़ा सा कंपैरिजन करते हैं। कंपैरिजन देखिए gold जो रिजर्व है भारत का के मुकाबले अन्य देशों के पास कितना है। देखिए सबसे ज्यादा जो gold रिजर्व है यहाँ पे आप देखिए अमेरिका के पास है आठ हजार एक सौ तैंतीस दशमलव चार छह टन है। दूसरे स्थान पर जर्मनी है तीन हजार तीन सौ बावन दशमलव छह पांच, इटली दो हजार चार सौ इक्यावन दशमलव आठ पांच, फ्रांस दो हजार चार सौ छत्तीस दशमलव आठ आठ, रूस दो हजार तीन सौ बत्तीस दशमलव सात चार, चीन दो हजार दो सौ बासठ दशमलव चार पांच, स्विट्जरलैंड एक हजार चालीस, जापान के पास आठ सौ पैंतालीस दशमलव नौ सात, भारत के पास आठ सौ बाईस और नीदरलैंड के पास छह सौ बारह दशमलव चार पांच यहाँ पर सोने जो है आपको टन में है। तो ये टॉप टेन यहाँ पर आप देख सकते हैं। सबसे ज्यादा भारत यहाँ पर देखा है सोने के भंडार के मामले में किस स्थान पे है, नौवें स्थान पे है, जबकि अमेरिका यहाँ पर पहले स्थान पे है। जबकि चाइना को अगर हम देखें तो यहाँ पर आपको ये छठे स्थान पे है, रशिया पांचवें पे है, और जर्मनी यहाँ पर आपको दूसरे स्थान पे है। तो इस तरीके से gold रिजर्व के बारे में हमने यहाँ पर देखा। लगातार ऐसे इंपॉर्टेंट न्यूज को लेकर आप हमारे साथ जुड़े रहिए। फिलहाल आज के लिए इतना ही। Thank you so much and good luck.